अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रुकैया, आप देख रहे हैं pyariruqayakakitchen। आज मैं आपके साथ जो मैंने शॉर्टनिंग बनाई थी ना, जिसकी वीडियो मैंने अपलोड की थी कि हम लोग बेकरी की तरह बटर घर में घी से कैसे बनाएंगे। जो घी से बटर बनता है उसको शॉर्टनिंग कहते हैं और शॉर्टनिंग ही से बेकरी के तमाम आइटम बनते हैं। आप जितनी बड़ी बेकरीज में चले जाएं या किसी बेकर से बात करें तो वो यही बताते हैं कि हम शॉर्टनिंग ही यूज़ करते हैं और मोस्टली जो है ना बटर यूज़ नहीं होता, बटर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। लेकिन मैं किस तरीके से शॉर्टनिंग बनाई है, मैंने उसको बटर का टेस्ट कैसे दिया और क्या सीक्रेट चीज़ें उसके अंदर ऐड की हैं, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मोस्ट डिमांडिंग ये रेसिपी होती है fruite Cake के अंदर। तो इसी से मैं बिस्किट्स बनाती हूँ शॉर्टनिंग से, इसी से मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें बनाती हूँ। तो इंशाल्लाह सारी आपके साथ शेयर करूँगी। ये इसलिए लेट हो गई शॉर्टनिंग के बाद वाली वीडियो, मैंने सोचा मुझे कोई ऑर्डर आता है तो मैं वीडियो बनाती हूँ, लेकिन मुझे इस वीक Tea Cake का कोई भी ऑर्डर नहीं था। तो फिर बच्चों ने भी कहा कि हमें जो है ना घर के लिए Tea Cake बना दे, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना कि मैं घर पे बना के इसी की वीडियो जो है ना आप लोगों के साथ भी शेयर करूं कि मैं किस तरीके से तीन पौंड का जो है ना वो fruite Cake बनाती हूँ, Tea Cake बनाती हूँ। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग देख सकते हैं OVEN के बगैर पतीले में कलर कितना अच्छा आया है। मैं ग्राम्स और कप सबकी मेजरिंग आपके साथ शेयर करूंगी, पतीला OVEN सबकी टाइमिंग आपके साथ शेयर करूंगी। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह इसी तरह का बिल्कुल परफेक्ट जो है ना Bakery स्टाइल आप लोगों का Tea Cake बनेगा, ठीक है। तो अब इसको किस तरीके से यूज़ करना है, क्या इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर होते हैं और किस तरीके से हम शॉर्टनिंग को यूज़ करते हैं। शॉर्टनिंग यूज़ करने का हर रेसिपी में अलग मेथड होता है और उसको अलग टिप्स और ट्रिक्स के साथ फॉलो किया जाता है, तभी जाके। ये मैंने गर्मा गर्म कट कर दिया था। एक वीक के लिए मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ एयर टाइट जार में डाल के, और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पूरा वीक बहुत इजी गुजर जाता है। और जब दिल चाहे एक स्लाइस एक कप चाय के साथ इनफ होता है, माशाल्लाह इतना ज़बरदस्त बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर किसी ने शॉर्टनिंग वाली वीडियो नहीं देखी है, क्योंकि ये शॉर्टनिंग के हवाले से ही वीडियो बन रही है, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग जाके देख सकते हैं, ताकि आप लोग जब शॉर्टनिंग बनाएं उसके बाद आप शॉर्टनिंग से बेशुमार बेकरी की चीज़ें बना सकते हैं। टेस्ट की मैं आपको गारंटी देती हूँ, टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा, बेकरी से भी बहुत ज़बरदस्त। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने पैन लिया है, ये टेन इंचेस की बेस है इसकी, ठीक है। इंची टेप से इसलिए दिखा रही हूँ ताकि सबको प्रॉब्लम ना हो कि हमने ये वाली रेसिपी किस वाले मोल्ड में बनानी है। और थ्री इंचेस की इसकी जो है ना, थ्री एंड हाफ इसकी जो है ना इंचेस में लंबाई है, हाइट है, ठीक है। और बेस इसकी जो है ना वो टेन इंच की है। तो यहाँ पर जो है ना मैंने इसके बटर पेपर जो है ना इस तरीके से कटिंग कर लेती हूँ। इससे क्या होता है ना कि बहुत ईजी हो जाता है बटर पेपर्स के साथ, क्योंकि हम ये बटर वाला cake बना रहे हैं ना, तो हमेशा काफ़ी चीज़ों का बटर वाली केक्स के साथ ख्याल रखना पड़ता है। तो आपने मोल्ड को पहले ग्रीस कर लेना है, उसके बाद आपने बटर पेपर लगाना है। तो यहाँ पर मैं ग्रीस नहीं किया था, बाद में कर, करा था ऊपर ऊपर से, लेकिन आपने पहले मोल्ड को ग्रीस करना है, उसके बाद आपने इस तरह से बटर पेपर लगा देना है।
ओके, तो ये वही शॉर्टनिंग है जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी। इसको मैंने लपेट के अच्छे तरीके से कवर करके जो है ना मैंने फ्रिज में रखा हुआ था। मुझे था अभी ऑर्डर आते हैं, लेकिन ये फ्रिज में रखा हुआ है और इसको मैंने कवर करके ऐसे ही रख दिया था, बॉक्सेस में नहीं निकाला था और मैंने इसके अंदर रख के ऊपर लिड दे दी थी कोई सी भी। तो फिलहाल ये फ्रिज में पड़ा हुआ था। अभी मुझे यूज़ करना है ना, तो मैंने वो बटर निकाला तो मैंने उसको निकाल के एक घंटा पहले रूम टेम्परेचर पर मतलब किचन में इसको रख दिया था। डायरेक्ट आपने ठंडा यूज़ नहीं करना, ठीक है। मैं मोस्टली जो है ना उसको फ़ौरन से केक्स निकल जाते हैं तो मेरे पास बहुत अरसा शॉर्टनिंग नहीं चलती है, लेकिन अगर रखी हो तो मैं फ्रिज में रख देती हूँ। वैसे बाहर भी कोई इतना इशू नहीं होता। तो यहाँ पर ये 180 ग्राम वाला कप है, ठीक है, जो मैंने 250 ग्राम चीनी है। और यहाँ पर मेरा मिक्सी जार हो गया ख़राब, जिसकी वजह से जो है ना चीनी पीसना मुश्किल हो गया था, तो मैंने इसी तरह से दानेदार चीनी ले ली है 250 ग्राम और कप्स में यह है वन कप भर कर। चीनी वेट में थोड़ी ज़्यादा होती है ना, हैवी होती है, जिसकी वजह से ये ना पूरी वन कप जो है ना 250 ग्राम हो रही थी, ठीक है। और ये जो बटर है ये मैंने 200 ग्राम लिया है, ठीक है। हाफ कप में जब हाफ कप डाल लेंगे ना बटर तो उसके अंदर टू टेबल स्पून और डाल दीजिएगा, ठीक है, मेजरिंग वाला जो हाफ कप होता है। तो यहाँ पर 200 ग्राम हमारे पास जो है ना वो या बटर है और 250 ग्राम ही हमारे पास है शुगर। आपने मिक्स जो शुगर है ना वो दानेदार नहीं लेनी, आप लोगों ने शुगर को पीस के लेना है, ठीक है। और यहाँ पर जो है ना मैंने ऐड कर दिया और उसके बाद मैं इसको बीटर चला रही हूँ। देखिए बीटर बहुत ज़्यादा हैवी हो रहा है, तो मेरे पास शुगर अवेलेबल नहीं थी, तो मुझे मैंने इस तरीके से ना इसको थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा मुझे मिक्सिंग करते हुए। तो, तो, तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने जो है ना वो पाउडर शुगर का यूज़ करना है। जैसे घर की नॉर्मल दानेदार चीनी को मिक्सी में ग्राइंड कर लोगे ना, आपको उस तरह से यूज़ करना है। यहाँ पर मैंने तकरीबन जो है ना छः अंडे लिए हैं, पाँच अंडे इस बाउल की बड़ी वाली कटोरी में है। हमें एक एक अंडा करके और एक एक मिनट इसको चलाते जाना है, ठीक है, क्योंकि बटर है ना, बटर ओवर बीट हुआ तो ये पानी सेपरेट हो जाएगा, मतलब मेल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, एक अंडा डालना है, एक मिनट बीटर चलाना है, टाइम पास रख लीजिएगा ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। फिर आप लोगों को साथ जब आप लोग cake के बिल्कुल मास्टर हो जाएंगे ना, फिर आप लोगों को इशू नहीं होगा कि ओके इतनी देर करना है, ठीक है। लेकिन पहले चीनी और बटर को अच्छे तरीके से मिक्स करना है, उसके बाद आपने बीटर चलाना है और उसको थोड़ा सा फ्लफी कर लेना है दो मिनट के लिए। उसके बाद आपने एक एक अंडा ऐड करते जाना है और एक एक मिनट चलाना है, ठीक है। पाँच मिनट अंडे थे ना तो पाँच मिनट ही बीट हुए, दो मिनट हमने पहले किया तो ये कितना हो गया, सात मिनट बीट, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगर पाउडर शुगर होगी ना तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, वो जल्दी से ना बटर के साथ मिक्स हो जाएगा। जो शॉर्टनिंग हमने यूज़ किया ना, इसके अंदर मैं हाफ बटर हाफ शॉर्टनिंग ऐसा कुछ नहीं करती, सिंपल ही शॉर्टनिंग के साथ तमाम बेकरीज में काम हो रहा होता है, ठीक है। लेकिन जो मैंने शॉर्टनिंग बनाई थी ना उसका टेस्ट इसलिए अच्छा था क्योंकि उसके अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें ऐड की थी। तो आपने वो वीडियो लाजमी से देखनी है ताकि आप लोगों को भी बहुत ज़बरदस्त रेसिपी मिल सके।
इसका टेस्ट जो खाता है ना, इसके अंदर मैं वनीला एसेंस ऐड नहीं करती हूँ, तो वो कहता है ये बेकरी जैसा ही टेस्ट है जैसे बहुत बड़ी बड़ी बेकरीज में मिल रहा होता है, ठीक है। यहाँ पर तकरीबन मैंने बीट कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लेमन एसेंस। मैं लेमन एसेंस यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पर वनीला एसेंस का यूज़ नहीं कर रही हूँ, ठीक है। अगर डिफरेंट टेस्ट चाहिए ना आपको, जो बड़ी बड़ी बेकरीज में केक्स मिलते हैं उनका टेस्ट डिफरेंट होता है, जो बॉक्सेस में मिलते हैं तो वो उसके अंदर लेमन एसेंस मौजूद होता है। तो फ्यू ड्रॉप्स मैंने लेमन एसेंस ऐड कर दिए। अगर आपके पास लेमन एसेंस नहीं है तो कोई इशू नहीं है, आपने स्टार्ट में बनाना है तो आपने वनीला एसेंस यूज़ कर लेना है, ठीक है। फ्यू ड्रॉप्स डाल दें। अब मैंने यहाँ पर पाँच अंडे वो थे जो हमने एक एक करके ऐड किया था, और यहाँ पर अब एक और अंडा सेपरेट रखा हुआ है, इसके अंदर मैं कलर मिक्स कर लूँगी। ये मेरे पास जेल कलर है तो मैंने इसके अंदर येलो कलर मिक्स किया, क्योंकि जो फ्रूट केक्स होते हैं ना उनका अक्सर का कलर येलो आ रहा होता है, बहुत प्यारा लग रहा होता है। तो अगर आप लोगों ने येलो कलर स्किप करना है तो आप लोग छः अंडे डायरेक्ट ही डाल देंगे एक एक करके, और छः मिनट तक उसको बीट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक मिनट और बीट किया तो ये हो गया आठ मिनट बीट, ठीक है। आठ मिनट तक मैंने इसे बीट कर लिया और अच्छे से मिक्स कर लिया, ओवर बीट नहीं करना, ठीक है। अब जो अब जो हमारे पास ड्राई इंग्रेडिएंट्स है उसके अंदर हमारे पास है 250 ग्राम Maida, ठीक है। वन एंड हाफ cup Maida लेंगे, ये ब्लू वाला कप 180 ग्राम वाला जो कप है ना, ये हमने वन एंड हाफ cup लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर 14 ग्राम लिया है बेकिंग पाउडर, मतलब मेजरिंग वाला वन टेबल स्पून भर कर लेना है आपने, ठीक है। ये कोई ज़्यादा नहीं है, इस रेसिपी में इतना ही डलेगा क्योंकि ये थ्री पौंड का बहुत बड़ा माशाल्लाह हाइटेड cake बनना है इसमें, ठीक है। अगर आपने हाफ रेसिपी से बनाना है ना तो आप इस पूरी रेसिपी को हाफ कर लो तो भी बहुत परफेक्ट बनता है, ठीक है। तो मैं वन वीक के लिए बना रही थी तो मैंने कहा चलिए यही रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। अब जो नेक्स्ट काम है ना, जो बेकरीज में जिस तरीके से मिक्सिंग होती है वो होती है हाथ से। देखिए बटर को आप बहुत ज़्यादा बीट कर लोगे ना तो वो सेपरेट हो जाएंगे बिल्कुल, मतलब वो cake हाइट में नहीं आएगा। तो आपने अब मिक्स नहीं करना, ना तो किसी विस्क से मिक्स करना है, ना ही आपने बीटर से मिक्स करना है। अब आपने हल्के हाथों से इसको फोल्ड करते जाना है, ठीक है। और बहुत अच्छे से मिक्स करना है कि ये फ्लफी सा बैटर हो जाएगा, मतलब आपको लगेगा अंडे, घी, Maida सब एक फ्लफी और हल्का हो गया है, ठीक है। आपने जब बीट करने हैं ना अंडे वगैरह, तब भी आपका अंडों का कलर जो होगा वो हल्का हो जाएगा, ठीक है, लाइट हो जाएगा, और जो अंडे हैं वो भी हल्के हो जाएंगे। मतलब बटर हैवी होता है ना, लेकिन उसको बीट करने के बाद वो हल्का हो जाएगा। इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके तीन से चार पोर्शन में डाला और उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब मैंने मोल्ड में डाल दिया इसको। और हमेशा एक बात याद रखें कि जो भी बटर वाली या घी वाली कोई भी चीज़ होती है ना, या शॉर्टनिंग वाली, वो थोड़ा लेट बेक होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना मैंने पतीले को पहले से प्री हीट करने के लिए रखा हुआ था। मोल्ड रेडी करना है, पतीला पहले से प्री हीट करना है, आपको हमेशा ये बात याद रखनी है। OVEN है तो 180 पे 10 मिनट्स के या 15 मिनट्स के लिए आपने प्री हीटिंग पे पहले लगा देना है, ठीक है। इसको सेट कर लें आप, कहीं से ऊपर नीचे ना हो।
और कवर कर दें। कवर इसके ऊपर, लिड के ऊपर आपने कोई वज़नदार चीज़ ज़रूर देखनी है, देनी है, ठीक है। और अब आप फ्लेम देख लें, इतनी फ्लेम पर बेक होगा। ये बहुत कम आंच पे बेक नहीं होता, ये बहुत नॉर्मल आंच पे बेक होगा, मतलब दम वाली आंच से थोड़ी सी ज़्यादा। एंड माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग देख सकते हैं कि cake ऐसा लग रहा है जैसे बहुत खूबसूरत और ये रेडी हो गया। लेकिन जब मैंने इसे चेक किया 40 मिनट्स बाद, ठीक है, तो cake अभी भी बीच में से कच्चा था, ठीक है। तो ये लग रहा होता है, लाजमी चेक किया करें किसी टूथपिक से, नाइफ से। और मैंने अगेन इसको कवर करके रख दिया मज़ीद 12 मिनट के लिए, ठीक है। तकरीबन ये 50 मिनट के 52 मिनट में ये cake बेक हुआ था और 52 मिनट से भी ज़्यादा का टाइम हो गया था क्योंकि मैं किसी काम में मसरूफ़ हो गई थी, जिसकी वजह से हल्का सा ऊपर से कलर आया हुआ है। लेकिन ये cake जला बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको इसकी बेस भी चेक करवाऊंगी। और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त जो है ना वो cake रेडी हो चुका है। और यहाँ पर जो है ना मैंने पिज़्ज़े की का, काम के लिए आ, करना था तो डो बनानी थी, जिसकी वजह से मैंने जल्दी जल्दी जो है ना इसे गर्मा गर्म ही कट कर लिया था। तो यहाँ पर जो है ना आप लोगों ने cake को पहले रूम टेम्परेचर पर आने देना है, उसके बाद आपने इसे अनमोल्ड कर लेना है। तो देखिए पेपर लगाने से ये हुआ कि जो साइड्स है ना वो बहुत अच्छी गोल्डन ब्राउन हो जाती है और दूसरी बात वो बेस के साथ चिपकती नहीं है, ठीक है। जब मोल्ड के साथ चिपकेंगी ना और आप लोग अनमोल्ड करेंगे तो कहीं से वो टूट जाएगा कहीं से, लेकिन जब हम इस तरह से पेपर लगाते हैं ना तो उसके बाद ये होता है कि अच्छे साइड से नहीं चिपकता और हम बहुत इजीली इसको जो है ना पेपर रिमूव कर देते हैं, ठीक है। अब माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह देखिए आप लोग अभी भी cake से धुएं निकल रहे हैं क्योंकि ये बहुत गर्मा गर्म cake है। और मैं आपको दिखा दूं कितना सॉफ्ट भी है और बहुत ज़बरदस्त, देखें ये वापसी से अपनी जगह पे आ रहा है। तो ये सबसे मेन पॉइंट होता है कि जो भी आप cake बेक कर रहे हैं ना वो जितना स्पॉन्जी होगा ना वो आप उसे प्रेस करेंगे वो वापसी पे अपनी जगह पर आ जाता है। इट मीन्स कि वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त cake है। आप इसे राउंड मोल्ड में बना सकते हैं, स्क्वायर मोल्ड में। अगर आप लोग राउंड मोल्ड लेंगे या स्क्वायर तो वो नाइन बाय नाइन का मोल्ड लेंगे, ठीक है। और अगर आप लोगों ने इसको हाइटेड में बनाना होगा तो आप एट बाई एट के मोल्ड में बनाएंगे। तो आप लोगों को सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। जो लोग गोल या राउंड मोल्ड में बनाना चाहते हैं स्क्वायर में, वो नाइन बाय नाइन का मोल्ड लेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए। और ये मेरी बहुत बहुत ज़बरदस्त ही रेसिपी है जो मैंने सारे पॉइंट्स आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। अब शॉर्टनिंग्स की बहुत ज़बरदस्त आगे और भी रेसिपीज़ आने वाली जिसमें हम टी हम लोग टी केक्स, marble cakes और भी बनाएंगे और बहुत वेरिएशंस आएंगे जिसमें हम लोग बिस्किट्स बनाएंगे जो कि बिल्कुल Bakery स्टाइल होंगे। तो ये cake तकरीबन मैं 1200 में सेल करती हूँ एंड अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये डिमांडिंग में cake रहता है क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो मिलते हैं एक न्यू अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।